शिवानी है फूट फूट कर रोने लगी। क्या हुआ है घर में भाई साहब? तगड़ी वाली कंडीशन बन चुकी है। शिवानी के पीठ में छुरा खोपा गया है, असली वाला नहीं, लेकिन एक होता ना कि दोस्ती में वो चीज हुई है। वो शिवानी जो भैया किसी का भी बुरा टाइम हो साथ खड़ी रहती है। अभी पता क्या हुआ है वो मैं आपको पूरी अपडेट बताता हूँ। किसी का भी बुरा टाइम हो वो साथ खड़ी रहती है। कोई नॉमिनेशन में जाता है उसके साथ खड़ी हो जाती है, दिल से दोस्ती निभाती है, क्योंकि ये एक जेन्युइन लड़की है। कुछ सोच के नहीं चलती कि भैया मुझे गेम खेलना है या फिर ऐसे करना, नहीं, रियल है, रियल रहती है। अब देखो गाइज, मैं दो चीज़ें हुई है वो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले गाइज आप मुझे अगर Instagram पे फॉलो नहीं करके बैठे तो कर ले। शिवानी की हर एक अपडेट वहीं पे भी दे रहे, लाइव आकर आपसे बात भी करेंगे और जो भी अपडेट रहेगी Instagram पे स्टोरी लगाकर मैं बता देता हूँ। तो जल्दी से आ जाइए, देर नहीं करना है। और मैं आपको बताऊं, शिवानी भी आपको पता है नॉमिनेट हो चुकी है ना, तो इसलिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है और ये राज यूजर नेम आ जाना है। अच्छा, अब हुआ क्या है, शिवानी है वो जो रूम बना हुआ है उसमें बैठी थी, वड़ा पाव गर्ल यानी चंद्रिका दीक्षित है वो आती है, उसको भैया कुछ नहीं कंटेंट मिल रहा तो अब वो शिवानी के पीछे पड़ी है, अपनी दोस्ती के पीछे पड़ी है। मतलब जब वो नॉमिनेट हुई थी, आपको पता है वो जो पैडल चलाए थे शिवानी ने भी चलाए थे, शिवानी बहुत ज़्यादा खुश हुई थी, रोने लगी थी जब कहीं ना कहीं चंद्रिका बची थी। लेकिन अब क्या हुआ है कि शिवानी अंदर बैठी थी तो चंद्रिका आती है और बोलती है कि शिवानी तुम विशाल के साथ क्यों बैठ रही हो, उसके साथ उठ रही बैठ रही, तुम उसको सपोर्ट कर रही हो, तुम्हें क्या लगता है उसने सही किया जो किया? वो कहती नहीं गलत किया उसने। तो बोलती फिर तू उसके साथ क्यों बैठ रही है, तो तू उसको सपोर्ट कर रही है। अरे अकल की अंधी लड़की चंद्रिका दीक्षित क्या घर से बाहर निकल जाए फिर? अगर उसने गलत किया है तो क्या घर से बाहर निकल जाए? दूसरी बात यह है कि विशाल ने गलत नहीं किया और ये एक मुद्दा क्रिएट अच्छी मतलब देवी बनने की कोशिश कर रही है कि भैया बाहर कुछ ऐसा दिख रहा होगा कि इस बंदे से दूर रहो, तो मैं शिवानी को बोल रही हूँ तो मैं अच्छी दिखूंगी, लेकिन बहुत बुरी लग रही है ये लड़की। और मैं आपको बताऊं तो शिवानी को वो बोलती है, शिवानी ने बड़ा ही मज़ेदार जवाब दिया कि देखो मेरी बात सुनो दीदी, अगर यहाँ पर इस बंदे ने गलत किया है तो मुझे नहीं लगता कि अब उसके साथ ऐसा बिहेव करना चाहिए कि पूरी लाइफ उसकी ख़राब हो जानी चाहिए। ऐसा थोड़ी करें हम अब उसके साथ। सिंपल सी बात है, अगर किसी ने गलती की है तो उसने माफ़ी मांग ली है तो उसके साथ जाकर बैठो भैया, उसके साथ ऐसे थोड़ी करो कि वो बाद में रोए कि भैया मेरी लाइफ ही ख़राब कर दी। तो वो बोल रही है कि भैया उसकी लाइफ थोड़ी ख़राब करनी है, अब क्या पूरी ज़िंदगी भर उसको सज़ा देंगे? तो ये चीज़ शिवानी ने बड़ा मुंह तोड़ जवाब दिया है और वो बोल रही है मुझे नहीं लगता कि बैठने से कुछ गलत होगा या फिर कुछ ऐसा है। तो यहाँ पर शिवानी को किस तरह से खींचा जा रहा है, लेकिन उस बंदे ने गलत नहीं किया, लेकिन शिवानी है कैसे सपोर्ट कर रही थी, गलत बोल रही थी गलत को कि भैया तुम्हें सॉरी बोलना चाहिए था विशाल को, लेकिन उसे सपोर्ट भी करते हुए नजर आती है। तो ये होती है जेन्युइन रियल पर्सनैलिटी। और इसके साथ गाइज मैं आपको बताऊं तो शिवानी को क्या किया कि शिवानी ने बचाया है चंद्रिका दीक्षित को, आज के नॉमिनेशन में देखेंगे, लेकिन चंद्रिका दीक्षित ने शिवानी का नाम नहीं लिया। आ, मैं बताऊं तो यहाँ पर लवकेश ने ही शिवानी को बचाया है, बाकी किसी ने नहीं बचाया, जिसके चलते शिवानी है बहुत ज़्यादा रोती है, ठीक है। वो कहीं ना कहीं उसने सना मकबूल से तो उतना एक्सपेक्ट नहीं किया था कि वो बचाएगी, लेकिन चंद्रिका से ज़्यादा किया था क्योंकि चंद्रिका चंद्रिका के टाइम पे वो खुश हो रही थी, लेकिन चंद्रिका ने उसे नहीं बचाया। तो ये देखकर शिवानी बहुत ज़्यादा रोती है कि भैया ये है दोस्तियाँ, ये है रिश्ते जो कि नकली है, और इस चीज़ को लेकर वो बहुत ज़्यादा रोती है। मैं तो ये बोलूँगा से स्ट्रॉन्ग शिवानी, तुम अकेले बहुत अच्छा कर रही हो, फाड़ के बैठी हो सबको, फाड़ के रख रही हो, तुम्हारी तगड़ी फैन फॉलोइंग बाहर तुम्हें सपोर्ट कर रही है, तुम अकेली नहीं हो, ऐसे ही खेलती रहो, जेन्युइन जा रही हो, बढ़िया खेल रही हो और तुम्हारे लिए क्लैपिंग है। और मुझे लगता है अगर तुम ऐसी रहोगी तो तुम विनर भी बन सकती हो। क्या बोलेंगे गाइज कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और गाइज आप मुझे फॉलो कर लें Instagram पे, अगर आपको अपडेट चाहिए शिवानी की तो आ जाइए। और इसके साथ गाइज आप Subscribe कर ले चैनल को, फेसबुक पर देख रहे हो तो फॉलो कर ले। मिलते हैं कुछ ही देर में।